हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो बेटा? मजे में ना? मजे में ही रहना चाहिए बेटा। मैं सुशांत, आपका Physics टीचर, स्वागत करता हूँ भारत के सबसे अमेजिंग एजुकेशनल एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पे, जिसका नाम है बेटा Physics वाला। बेटा आज <clears throat> हम एक नया चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट करने वाले हैं समरी सीरीज में, जिसका नाम है बेटा magnetic field due to electric current. ठीक है, ये हम चैप्टर जो है ये हम थोड़ा सा यहाँ पे देखने वाले हैं। ओके, अब बेसिकली हमने लास्ट चैप्टर में आ, कुछ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के बारे में देखा था, राइट? और मैंने आपको वहां पे बताया था क्या कि the study of charge at rest is called as electrostatics, whereas the study of charge in motion is called as electrodynamics. यानी जब चार्ज जब है, जब वो रेस्ट पे होता है तो वो कुछ फिनोमिना दिखाता है, और जब वो मोशन में होता है तो कुछ फिनोमिना दिखाता है, कुछ इफेक्ट्स दिखाता है। जब वो रेस्ट पे होता है तो हम फील्ड की और पोटेंशियल की स्टडी करते हैं, राइट? और जब वो मोशन में होता है तो बेसिकली हम करंट और magnetic field की स्टडी करते हैं। तो उसमें करंट इलेक्ट्रिसिटी तो आपका हो गया है बेटा, अनिकेत सर ने करवा दिया है। ये जो है हम यहाँ पे देखेंगे कौन सा, magnetic fields due to electric current. तो बेसिकली यहाँ पे हम क्या-क्या देखने वाले हैं बेटा, यहाँ पे हम थोड़ा सा इंट्रो देखेंगे, राइट? फिर magnetic force देखेंगे, साइक्लोट्रॉन मोशन देखेंगे, हेलिकल मोशन देखेंगे। बस एक समरी हमको देखना है, आइडिया लेनी है। Magnetic force on a wire carrying a current देखना है, force on a close circuit in the magnetic field, then torque on a current carrying loop, okay, magnetic dipole moment देखेंगे, magnetic potential energy of a dipole, magnetic field due to a current, force of attraction between two long parallel wires, उसके बाद magnetic field produced by a current in a circular arc of wire, उसके बाद axial magnetic field produced by current in a circular loop, finally magnetic lines for a current loop, Ampere's law और magnetic field of a solenoid and the toroid. इतने जो टॉपिक्स है हम यहाँ पे देखने वाले हैं। अगर मैं थोड़ा सा you know exam point of view देखूं बेटा, तो आपको बेसिकली अगर मैं बात करूं कि कौन से टॉपिक पे ज्यादा क्वेश्चंस आपको आते हैं, तो magnetic force और एक क्लोज्ड, ओके, ये ये तो यहाँ के टॉपिक तो नहीं बोलूंगा मैं, आ, ओके, ये वाले टॉपिक पे ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं, इसका डेरिवेशन भी आएगा। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है, ये यहाँ पे बना दूं मैं, force of attraction between you know the two parallel wires, okay, magnetic field produced by the arc in a circular, okay,
सर्कुलर लूप, ये वाला एक टॉपिक जो है ये इंपॉर्टेंट है। ये दो टॉपिक्स आप ध्यान में लो। उसी के साथ साथ आपको Ampere's law पे क्वेश्चंस आते हैं और साथ में magnetic field of a solenoid और टोरॉइड। तो इतने जो टॉपिक्स है वो आप पहले ख़त्म करिए, बाद में बाकी के कर सकते हो। यानी अगर मान लो आपका रिवीजन बचा है तो सबसे पहले इन चीज़ों को रिवाइज करो, बाकी के आप बाद में कर सकते हो, चलेगा। चलो, तो इंट्रोडक्शन में क्या हम देखेंगे बेटा कि हमको ये पता है कि जब भी कोई एक current carrying magnet, current carrying conductor होता है वो अपने आजू बाजू magnetic field क्रिएट करता है। ये हमने बचपन में पढ़ा, राइट। जब आप <clears throat> एक वायर से करंट पास करोगे और उसके आसपास एक नीडल अगर रखोगे तो नीडल में डिफ्लेक्शन आता है। कौन सी नीडल? मैग्नेटिक नीडल, उस पर डिफ्लेक्शन आता है। और वो क्यों आता है? क्योंकि जब भी कोई एक कंडक्टर करंट कैरी करता है तो उसके आजू बाजू क्या क्रिएट होती है बेटा? Magnetic field, राइट। तो यहाँ पे वही दिया है, current carrying conductor creates magnetic field around it, okay. और कैसी होती है वो magnetic field? कुछ इस तरीके से होती है जो हमको राइट हैंड थंब रूल से मिलती है कि अगर ये ऊपर का जो थंब है वो आपको डायरेक्शन ऑफ करंट दे रहा है तो जो कर्व्ड फिंगर्स है वो आपको क्या देती है बेटा? Direction of magnetic field, okay. तो बेसिकली वो वही चीज है, ठीक है। और ये दो वायर के बीच की बात कर रहे हैं बेटा, पैरेलल और एंटी पैरेलल या फिर पैरेलल जो भी करंट जाएगा उसको हम साथ में देखेंगे। हाल फिलहाल ये पहले वाले स्लाइड में इतना ध्यान में रखना क्या कि ये current carrying conductor creates magnetic field around it. अब मान लो कि कोई भी एक चार्ज है उसको मैं साइमल्टेनियसली इलेक्ट्रिक और magnetic field में दोनों जगह रख रहा हूं, राइट। तो होता कैसे है, उसके ऊपर इलेक्ट्रिक और magnetic field दोनों के वजह से फोर्स एक्ट होगा। यानी सपोज करो एक चार्ज है, ठीक है, एक चार्ज जो है वो एक इलेक्ट्रिक और magnetic field दोनों से गुजर रहा है, तो उसके ऊपर दोनों फील्ड के वजह से फोर्स एक्ट होगा। देखो ये force due to magnetic field आपको इतना मिलता है, F is equal to Q V cross B, where V is the velocity of the charge and B is the magnetic field and Q is the charge. और force act on the charge Q in the electric field, E is this Q into E. अब इन अगर मान लो मैं दोनों साइमल्टेनियस करता हूं तो दोनों को ऐड करना पड़ेगा और फाइनली आपको ये आंसर मिलता है कि F net is equal to Q E vector plus V cross B vector. इसको लोरेंट्स फोर्सेस भी कहा जाता है। यानी बेसिकली अगर मैं किसी भी चार्ज को, ठीक है, साइमल्टेनियस इलेक्ट्रिक और magnetic field में रख दूं तो उसके ऊपर कुछ इतना फोर्स एक्ट होता है। इसको आप ध्यान में रखना है। उसके बाद थोड़ा सा साइक्लोट्रॉन के बारे में देखेंगे हम। साइक्लोट्रॉन कुछ नहीं है बेटा, समझ लेना कि एक ऐसा डिवाइस है जो पार्टिकल्स को एक्सेलरेट करता है। यहाँ पे दो डीज होते हैं, ये देखो ये डी वन और ये D two, this are the two Ds, और इसके across alternating source of, uh, you know current लगा दिया जाता है, या फिर ईएमएफ बोलेंगे हम, ठीक है। वो लगाने के बाद <clears throat> क्या होता है, यहाँ पे जैसे ही हम आयंस लेके आएँगे तो आयंस जो है बेटा, अब यहाँ पे आने के बाद उसके ऊपर फोर्स एक्ट होगा due to the magnetic field. कैसे होगा देखो, magnetic and the electric field. अब मान लो कि जो magnetic field है वो into the pen, into the this board है, यानी ये जो magnetic field है वो कुछ ऐसी जा रही है, अंदर जा रही है बोर्ड के, और ये एसी, अ, सोर्स की वजह से कभी ये डी वन पॉजिटिव होगा तो कभी ये निगेटिव होगा, तो कभी ये पॉजिटिव होगा तो कभी ये निगेटिव होगा। तो बेसिकली अगर मैंने यहाँ पे कोई भी चार्ज लेके आ गया है तो चार्ज के ऊपर फोर्स एक्ट होगा because of this polarity of the Ds. Accordingly वो मूव होने की कोशिश करेगा, लेकिन जैसे ही वो मूव करेगा उसके ऊपर magnetic force एक्ट होगा और उसके वजह से वो एक कर्व पाथ ट्रेस करेगा। अगर ये प्रोसेस चलती रही, बार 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 चलती रही बेटा, तो वो यू नो उसका स्पीड बढ़ेगा, स्पीड बढ़ेगा तो वो बड़े बड़े कर्व्स में घूमने लगेगा, लेकिन हर पॉइंट ऑफ टाइम पे उसका टाइम पीरियड सेम रहेगा। यानी जितना टाइम मान लो यहां से उसको यहां तक जाने के लिए लगा, उतना ही टाइम यहां से यहां तक जाने के लिए लगेगा, उतना ही टाइम यहां से यहां तक जाने के लिए लगेगा, और सेम टाइम यहां से यहां तक जाने के लिए लगेगा। तो बेसिकली क्या हो रहा है, उसका स्पीड जो है वो बढ़ रहा है, और फाइनली जब वो एस्केप आउट होता है यहां से विंडोज से, तो उसका जो वेलोसिटी है वो काफी बढ़ जाता है, राइट। तो बेसिकली यहाँ पे जो भी सेंट्रीपिटल फोर्स होता है वो कौन देता है, क्यू वी बी। अगर मैं उसको सॉल्व करूँ तो P और M V is equal to Q R B, this is the cyclotron formula. इसी को थोड़ा सा हम इधर उधर मैनेज करके हम टाइम पीरियड का फॉर्मूला निकाल सकते हैं, that is time period T is equal to two pi M upon Q B, and जो काइनेटिक एनर्जी है that is Q square B square R square upon M. तो ये दो फॉर्मूले साइक्लोट्रॉन के रिस्पेक्ट में आप ध्यान में रखो। यहां से आपको एक चीज पता चलती है क्या, कि अगर साइक्लोट्रॉन है ओके, तो उसका टाइम पीरियड कितना रहेगा, तो टाइम पीरियड रहेगा T is equal to two pi M, T is equal to two pi M, upon Q B. Okay, मैं ये थोड़ा सा बड़ा हो गया, इसको छोटा कर लेता हूँ, ठीक है। तो T is equal to two pi M, एक सेकेंड बेटा, ये एक formula for the time period and this is the second formula for what, the kinetic energy. I hope this is clear, fine. Next है बेटा हेलिकल मोशन। अभी हेलिकल मोशन में क्या होता है, देखो क्यू वी क्रॉस बी, ये फोर्स जो है वो एक्ट होने वाली चीज है। अब मान लो वी और बी के बीच में एंगल 90 डिग्री नहीं हो, उसके अलावा कुछ हो, यानी 0 टू 90 डिग्री के बीच में हो, तो बेसिकली जो भी चार्ज एक मोशन परफॉर्म करेगा वो हेलिकल मोशन परफॉर्म करेगा, वो <coughs> यू नो आपका सर्कुलर मोशन परफॉर्म नहीं करेगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं क्या, when ठीक है, मैं यहाँ पे लिख दूं क्या, when angle between V vector and B vector is between is between कितना रहेगा बेटा, 0 टू 90 डिग्री, है ना, बिटवीन होना चाहिए 0 to 90 degree, then charged particle will perform helical motion, है ना। रिमेंबर दिस, इतना ही ध्यान में रखो, इससे ज्यादा कुछ ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद जब हम एक current carrying conductor magnetic field में रखते हैं तो उसके ऊपर फोर्स एक्ट होता है। देखो, जब हम एक करंट कैरिंग कंडक्टर की बात करते हैं तो वो अपने आजू बाजू क्या क्रिएट करता है, magnetic field. अब उसकी एक खुद की magnetic field रहेगी, यानी ये मान लो ये करंट कैरिंग कंडक्टर है, इसको अगर मैं देखूं तो इसके आजू बाजू क्या क्रिएट होगा बेटा, magnetic field. अब मान लो इसी को, जिस करंट कैरिंग कंडक्टर को मैं एक दूसरे magnetic field में रख रहा हूं, यानी मान लो यहाँ पे जो स्पेस है इसमें एक और से magnetic field है और उसमें मैंने ये करंट कैरिंग कंडक्टर रख दिया। तो अगर मैंने रख दिया तो मुझे बताओ इसकी magnetic field और वो जो बाहर की magnetic field है उन दोनों के बीच में इंटरेक्शन होगा और इस कंडक्टर के ऊपर फोर्स एक्ट होगा, राइट। वो जो फोर्स है वो इस फॉर्मूले से दिया जाता है, F is equal to I L cross B, right, where I क्या है बेटा, करंट, L क्या है, लेंथ, और B क्या है, magnetic field. तो when a current carrying conductor of current I of length L is placed in the magnetic field B, it is acted upon by a force and that force F is equals to I L cross B. इतना ध्यान में रखना है, राइट। उसके बाद आर्बिट्रेरीली शेप्ड वायर, यानी अभी ये जो कंडक्टर है बेटा ये स्ट्रेट ना होते हुए अगर मान लो थोड़ा सा कर्व्ड है, है ना, कैसा है, कर्व्ड है, तो उसके ऊपर फोर्स कैसे एक्ट होगा, यानी कितना फोर्स एक्ट होगा, क्या उसका फॉर्मूला रहेगा, ये हमको यहां पे देखना है, राइट। तो आपने तो देखा ही होगा ये इस तरीके के जो भी यू नो कंडक्टर्स होते हैं उसके ऊपर हम इंटीग्रेशन लेते हैं, यानी इंटीग्रेशन लेके ही हम उसके ऊपर का फोर्स निकाल सकते हैं। सो, ये कैसा आता है, force acting on that conductor is what, I into integration of dl. क्या आएगा बेटा, I F is equal to I, क्या आएगा बेटा, F is equal to I, I integration of क्या आएगा, इंटीग्रेशन ऑफ किसका आएगा, I D L का इंटीग्रेशन आएगा, integration of D L into क्या बोलेंगे अपन, बी वेक्टर, है ना, मैं ऐसा बोल सकता हूं। That is I is equal to क्या आएगा आपका, integration of D L vector cross B vector आएगा यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे क्रॉस होगा, लेकिन यहाँ पे जो इंटीग्रेशन है वो सिर्फ और सिर्फ हम डी एल का लेंगे। ओके, यानी आई जो है जब हम इंटीग्रेशन ऑफ डी एल लेंगे बेटा तो क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ डी एल लेंगे तो वो पूरा एक जो एल है वो दर्शाएगा तुम्हारा, यानी यहां से लेके यहां तक का दर्शाएगा, दैट इज डी एल। तो ये छोटे छोटे एलिमेंट्स का अगर मैं इंटीग्रेट करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, force acting on that conductor. I hope this is clear, right. तो मैं यहां पे लिख दूं क्या, for arbitrarily shaped, for arbitrary shape we solve by using integration, ठीक है। I hope this is clear, fine. सामने चलेंगे, force on a close circuit in a magnetic field B, यानी हम अगर किसी भी क्लोज सर्किट को <clears throat> magnetic field में रखेंगे, ठीक है, तो उसके ऊपर कितना फोर्स आएगा वो हमको देखना है। तो बेसिकली ये होता है बेटा कि जो हमने इसके पहले एक ये लिया था, क्या बोलेंगे, इसके पहले जो हमने ये वाला जो टॉपिक यहाँ पे कराया था कि आर्बिट्रेरी शेप वायर अगर हम लेंगे तो क्या इंटीग्रेशन आएगा, तो इसी को हम क्या करेंगे, मान लो अगर आपने ये पॉइंट और ये पॉइंट ज्वाइन कर दिया तो ये क्या बन जाएगा तुम्हारा, क्लोज सर्किट बन जाएगा। क्या बन जाएगा बेटा तुम्हारा, क्लोज सर्किट बन जाएगा। तो अगर क्लोज सर्किट की मैं अगर बात करूं, है ना, अगर मैं क्लोज सर्किट की अगर बात करूं तो क्या हो जाएगा बेटा, इंटीग्रेशन जो है वो उधर से जाके वापस एक ही जगह पे आ जाएगा क्लोज सर्किट के ऊपर, तो उस केस में वो जीरो हो जाता है। तो बेसिकली ये अलग से बताने की कोई जरूरत नहीं है, तो मैं इसको यहां से हटा देता हूं। Straight away we will jump on to the torque on a current carrying loop.
तो व्हाट हैपन कि अगर मान लो आप कोई भी करंट कैरिंग लूप एक magnetic field के यू नो बीच में रख देते हो तो क्या होगा, इस लूप के ऊपर एक टॉर्क एक्ट होगा। कैसे एक्ट होगा देखो, जब एक करंट कैरिंग कंडक्टर को हम magnetic field में रखेंगे तो उसके ऊपर फोर्स एक्ट होगा। अब मैंने अगर मान लो इस कॉइल को एक एक्सिस के यू नो अलोंग फिक्स कर दिए ऐसी, और ये जो कॉइल है कुछ इस तरीके से घूमेगी, बराबर है। जो टॉर्क का फॉर्मूला आता है बेटा, torque is equal to what, N I A B sine theta is the answer, है ना, और is the formula basically I can say, right. अब यही इसी टॉर्क को आ, मैं एक वेक्टर फॉर्म में कैसा लिख सकता हूं, torque is equal to N I, ठीक है, एन आई बाहर निकाल दिया, ए क्रॉस बी वेक्टर, मैं ऐसा लिख सकता हूं, एन आई है ना, ए क्रॉस बी वेक्टर। तो इसी को सॉल्व करके मुझे क्या मिलता है यहाँ पे, N I A B sine theta, ऐसा मुझे एक आंसर मिल जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो अभी बेसिकली क्या होता है बेटा, ये जो है इस पर्टिकुलर चीज, ये क्या बोलेंगे, एन आई ए है ना, मैं इसको भी यहां से हटा देता हूं। तो ये जो एन आई ए जो है, ये इतनी टर्म जो है इसको म्यू बोलते हैं, where mu is what, magnetic dipole moment. तो बेसिकली टॉर्क को मैं ऐसा भी लिख सकता हूं क्या, torque is equals to, torque is equals to mu vector cross B vector. तो ये बन जाता है क्या तुम्हारा, mu B sine theta, right, where n is what, the number of turns, I is the current, A is the area of this coil and B is the magnetic field in which it is placed. Okay, next is moving coil galvanometer. अब ये मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर क्या होता है बेटा, आपने गैल्वेनोमीटर तो देखा था, है ना, अगर आपने देखा तो गैल्वेनोमीटर का यूज करके हमने एमीटर और वोल्ट मीटर ये दोनों चीजें डिजाइन करी थी, राइट। तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, आपको गैल्वेनोमीटर बताया है कि वो वर्क कैसे करता है। तो गैल्वेनोमीटर में क्या होता है बेटा, ऐसे नॉर्थ पोल और साउथ पोल में लगा दूंगा ऐसा, उनके बीच में एक magnetic field क्रिएट होगी, ओके, और उसमें मैंने एक कॉइल लगा दिया, आयरन, एक आयरन कोर लिया, उसके अराउंड मैंने यू नो, जो वायर है, जो वाइंडिंग है वो लगा दी, और उसको जो है वो magnetic field में मैंने रख दिया। रखने के बाद अगर मान लो मैंने उस कॉइल से करंट पास करा, तो बेसिकली उसके ऊपर क्या एक्ट होगा, टॉर्क एक्ट होगा, क्योंकि हमने अभी अभी देखा। उस टॉर्क की वजह से ये गोल घूमने की कोशिश करेगा, और गोल घूमने की अगर कोशिश करेगा, राइट, तो क्या हो जाएगा, ये यहाँ पे आपको डिफ्लेक्शन मिलेगा। वही डिफ्लेक्शन को रोकने के लिए यहाँ पे एक स्प्रिंग लगा, यानी बहुत पूरा डिफ्लेक्शन लगाने के लिए यहाँ पे एक स्प्रिंग लगा दिया जाता है, this is lower suspension, okay. और जब ये गोल घूमेगा तब इसमें आएगा ट्विस्ट। ट्विस्ट जो है वो कितना होल्ड करेगा ये डिपेंड करेगा उसके यू नो कांस्टेंट पे, ओके। और बेसिकली जो भी टॉर्क एक्ट होगा that will be you know that will be balanced by the restoring force of the string, that basically, right.
तो N I A B sine theta तो ये हमने देख लिया। उसी के साथ साथ torque is equal to K phi B ये आंसर होगा, where phi is the deflection and K is the restoring constant, right. अब बेसिकली ये वाली चीज और ये वाली चीज को हम इक्वेट करेंगे तो फाई की वैल्यू मुझे क्या मिल जाती है बेटा, N I A B upon K. तो बेसिकली फाई क्या है बेटा, deflection shown by your galvanometer, ठीक है। तो अगर मैं इसको ढंग से देखूं तो ये जो फाई है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई है, यानी जितना करंट पास करोगे उतना ही आपको डिफ्लेक्शन मिलेगा, right. And that is basically a galvanometer. Galvanometer is a very sensitive device. आप छोटा भी अगर करंट वहां से पास करोगे तो आपको लार्ज डिफ्लेक्शन मिलेगा, राइट। तो ये कैसे होता है, बिकॉज ऑफ दिस कि जितना आप करंट पास करोगे उतना होगा, क्योंकि ये तो चीजें क्या है बेटा, कांस्टेंट है, राइट। अभी इसमें क्या होता है, अगर मैं ले लूं फाई बाय आई, है ना, अगर मैं यहां पे ले लूं क्या फाई बाय आई, तो ये बन जाती है तुम्हारी करंट सेंसिटिविटी। ये कितना हो जाता है तुम्हारा एन ए बी अपॉन के, है ना, N A B upon K. This is called as what, current sensitivity. Actually इसको d phi by D I भी लिख सकते हो, that is the change in the deflection per unit change in the current, that is nothing but what, your current sensitivity, है ना, करंट सेंसिटिविटी। तो ये एक चीज जो है वो आप थोड़ी सी ध्यान में रखो। I hope this is clear. उसके बाद आता है magnetic dipole मोमेंट, वो मैंने अभी अभी आपको बताया। जो N I A B sine theta होता है उसको आप ये जो एन आई है उस एन आई को, एन आई ए को म्यू कंसिडर कर सकते हो, और फाइनली आप जो टॉर्क का फॉर्मूला है वो कुछ इस हिसाब से बता सकते हो कि torque is equal to mu cross B. अब इसको हम torque acting you know in the electric field, अगर डाइपोल पे torque acting on electric field की अगर मैं बात करूं तो torque is equal to P cross E होता है। तो यहां पे देखो magnetic field जैसी है वैसी इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो डेफिनेटली पी का इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, म्यू। तो what is mu? Mu is the magnetic dipole moment. I hope this is clear, ठीक है। बेसिकली हमने क्या किया, हमने magnetic dipole मोमेंट का फॉर्मूला इलेक्ट्रिक फील्ड में निकाला था। अभी हमने क्या किया, उसी को इक्वेट किया। किसके साथ इक्वेट किया बेटा, ये जो हमको फॉर्मूला मिला टॉर्क का, टॉर्क का किसका formula, torque acting on a coil carrying current के ऊपर का formula. I hope this is clear, okay. तो ये जो म्यू है बेटा, ये म्यू क्या दर्शाता है आपका, magnetic dipole मोमेंट। नेक्स्ट चलेंगे, अब जैसा magnetic dipole मोमेंट लिए उसी तरीके से हम magnetic potential energy of a dipole लेंगे। तो जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी होता है उसका फॉर्मूला होता है पी डॉट ई। तो उसी तरीके से उसकी एनालॉजी पकड़ के, यानी अगर देखो इलेक्ट्रिक फील्ड ई है तो magnetic field बी है, इलेक्ट्रिक dipole मोमेंट पी है तो magnetic dipole मोमेंट म्यू है। तो बेसिकली ये क्या करेंगे हम, इन दोनों को एनालॉजी लेके हम उसका आंसर निकालेंगे। I hope this is clear, right. Concept of electric field is similar to the concept of the magnetic field.
Biot-Savart law, अब ये क्या चीज है देखो, Biot-Savart law बेटा, it gives us the idea about the magnetic field at a distance r और at a dist-, yes, at a distance r from a current और, uh, current element. और करंट एलिमेंट को कैसे बोलेंगे, आईडीएल को हम बोलेंगे करंट एलिमेंट, यानी करंट को कैरी करने वाला जो छोटा सा पार्ट है, है ना, उसके वजह से कितनी magnetic field जो है वो हमको मिलेगी, ये हमको यहाँ पे दिया गया है। तो बेसिकली Biot-Savart law क्या बोलते हैं बेटा कि अगर मान लो एक ये करंट कैरिंग कंडक्टर है जिसके थ्रू करंट जा रहा है आई, ओके, और मान लो मैंने ये पर्टिकुलर एलिमेंट ले लिया यहाँ पे डीएल, <clears throat> अब यहाँ से जाएगा करंट आई, तो ये जो वेक्टर बनेगा ना, ये वाला वेक्टर जो बिल्कुल डीएल के लाइन में होगा, ये बन जाएगा तुम्हारा आईडीएल। आईडीएल नहीं, वो वाला आईडीएल और क्या बोलेंगे रियल, ऐसा नहीं, वो आई इंटू डीएल ये वाला, राइट। तो वो एलिमेंट और जो तुम्हारा आर वेक्टर है उसके बीच में जो भी एंगल है उसको हम थीटा पकड़ेंगे, तो वो जो magnetic field है वो कुछ इस फॉर्मूले से दी जाती है, dB is equals to mu naught upon four pi I dl sin theta upon r square. So this is called as what, Biot-Savart law. तो यहां से हमको क्या आइडिया आता है बेटा कि जो भी आईडीएल एलिमेंट है, that is I into D L, ये जो एलिमेंट है, ये देखो I into D L, ये वाला डीएल है ना, ये वाला जो एलिमेंट है इसके वजह से, यानी ये वाला जो एलिमेंट है इसके वजह से ये यहां पे पी पॉइंट पे कितना magnetic field होगा। So dB is equals to mu naught upon four pi I dl sin theta upon r square, that is your answer. तो इसके ऊपर डायरेक्टली आपको फॉर्मूले नहीं पूछते, है ना, लेकिन इतना ध्यान में लो, इसका यूज करके हम अलग-अलग फॉर्मूले निकाल सकते हैं, यानी अलग-अलग स्ट्रक्चर्स के फॉर्मूले निकाल सकते हैं, अलग-अलग ऑब्जेक्ट के आसपास कितना magnetic field क्रिएट होता है उसके फॉर्मूले निकाल सकते हैं। जैसे हमने गॉस लॉ, um, यूज करके हमने electric field at a distance small r from the centre of the sphere निकाला था, उसी तरीके से at a distance small r from the axis of, uh, you know the cylinder बोलेंगे या फिर वायर बोलेंगे, उसके थ्रू निकाला था। उसी के साथ साथ हमने एक जो प्लेन शीट है उसके जस्ट साइड में कितना यू नो, uh, आपका फील्ड रहता है इलेक्ट्रिक फील्ड, वो हमने निकाला था। तो उस केस में हमने कौन सा लॉ यूज किया था, गॉस लॉ। तो Gauss law is similar to what <clears throat> your Biot-Savart law. मैं यहां पे लिख देता हूं, same as Gauss law in electrostatics.
ठीक है, तो अभी इसी का <clears throat> इसी का यूज करके बेटा हम current in a straight long wire, अगर मान लो एक लॉन्ग वायर है और उसके थ्रू अगर जा रहा है बेटा करंट आए, है ना, तो उससे एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे कितना magnetic field होगा वो हमको यहाँ पे निकालना है, है ना। तो वो कितना होगा हम उसको देखते हैं जरा। आप देखो यहाँ पे दिया गया है, देखो इसको, ये एक लॉन्ग स्ट्रेट वायर है बेटा, ये लॉन्ग स्ट्रेट वायर से आर डिस्टेंस पे मुझे क्या निकालना है बेटा, magnetic field निकालना है। यानी ये कंडक्टर है जो क्या कैरी कर रहा है बेटा, करंट कैरी कर रहा है, that is I, और इसके वजह से एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे यानी कैपिटल आर डिस्टेंस पे, है ना, आपको कितना magnetic field है ये अगर जानना है तो फॉर्मूला है हमारा mu naught I upon two pi R चाहिए बेटा यहाँ पे, ठीक है, mu naught I upon two pi R. I hope this is clear, okay. <clears throat> और ये जो हमने फॉर्मूला लाया है वो कहाँ से लाया है, by using Biot-Savart law, okay. अब यहाँ पे आई क्या है बेटा, करंट, और आर क्या है, डिस्टेंस। तो अगर मान लो आपको ऐसा क्वेश्चन आता है कि भैया एक कंडक्टर है जिसके थ्रू करंट जा रहा है आई, और उससे एक कैपिटल आर डिस्टेंस पे कितना magnetic field है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे फॉर्मूला है, है ना। तो मैं यहाँ पे लिख दूं, this is you know, यहाँ पे लिख दूं, this is what formula for magnetic field, formula for magnetic field at a distance capital R from straight wire. ठीक है, ये बात थोड़ी सी आप ध्यान में ले लेना। नेक्स्ट है force of attraction between two long parallel wires. अब देखो अगर दो कर दो वायर्स है मेरे पास, ठीक है, एक नंबर वन है मान लो और एक दूसरा है नंबर टू। अगर मान लो इन दोनों वायर से मैं एक ही डायरेक्शन में करंट पास करता हूँ, हाँ ये एक चीज ध्यान में रखना, अगर सेम डायरेक्शन में करंट पास हो रहा है तो दो वायर के बीच में अट्रैक्टिव फोर्स होता है, और अगर अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है तो दो वायर्स के बीच में रिपल्सिव फोर्सेस होता है। तो अब कैसे होता है बेटा, मान लो अगर दो वायर्स है कुछ इस तरीके से है, ओके, और उन दोनों के बीच में डिस्टेंस जो है वो स्मॉल डी है और दोनों में करंट जा रहा है I one और आई टू, तो बेसिकली आपको ये फॉर्मूला आपको ये दर्शाता है क्या कि force per unit length of the wire कितना रहेगा, यानी हर यूनिट लेंथ पे ये वायर एक दूसरे के ऊपर कितना अट्रैक्टिव फोर्स या फिर रिपल्सिव फोर्स एक्सर्ट करेंगे, उसका ये फॉर्मूला है that F, F by L is equal to mu naught upon two pi I one I two upon D. तो बेसिकली ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डी है और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या है बेटा, I one and I two, okay. तो मैं यहां पे लिख दूं F by L या फिर मैं डायरेक्ट यहाँ पे लिख दूँ force per unit length, force per unit length on wires, ठीक है, जहाँ पे I1 और I2 ये क्या रहेंगे, दो करंट्स रहेंगे और D जो है वो दोनों के बीच का डिस्टेंस रहेगा। Fine, it is very simple. आपको थोड़ा सा, अ, you know logically अगर आप याद रख सकते हो तो वेल एंड गुड, नहीं तो अगर आप सिर्फ फॉर्मूले भी लर्न करते हो और ये समझ लेते हो कि कौन सा फॉर्मूला किसके लिए दिया गया है, वो सारी चीज। बाकी इसका डेरिवेशन तो बेटा आपको टेक्स्ट बुक से देखना पड़ेगा और वो करना पड़ेगा, राइट। चलो, तो magnetic field produced by a current in a circular arc of a wire. अब बेसिकली देखो, अगर मान लो ये एक आर्क है, ये कुछ ऐसी आर्क दी गई है और आर्क के थ्रू जा रहा है करंट आए, तो बेसिकली देखो ये डीएल छोटा सा एलिमेंट मैंने यहाँ पे कंसिडर किया और आर्क का ये रेडियस है, तो बेसिकली आर्क जिस सर्कल का पार्ट है उसका सेंटर मैंने ये कंसिडर किया। I hope this is clear, बराबर। तो बेसिकली कैसा है बेटा, इस आर्क के वजह से सेंटर पे कितना magnetic field होगा, इसका फॉर्मूला यहाँ पे दिया गया है, that B is equal to mu naught upon four pi I theta upon R. अब थीटा क्या है बेटा, ये angle, but that angle should be in radian not in degree. हाँ, मैं यहाँ पे लिख दूँ <clears throat> theta, uh, in radian, है ना, थीटा जो है it is will be in radian. अब मान लो ये पूरी आर्क इत-, इतनी नहीं होती, आर्क पूरी की पूरी सर्कल होती, तो थीटा में क्या आ जाता, टू पाई। तो देखो ये टू पाई और ये फोर पाई पे टू बच जाता था, खाली mu naught I upon two R will be the answer. तो ये फॉर्मूला जो आपको दिया है, ये फॉर्मूला किस चीज का है बेटा, magnetic field. This is the formula for what, magnetic field at the center of magnetic field at the center of current carrying circular loop. I hope this is clear. Okay. अब अगर मान लो सेमी सर्कल आपको पूछता तो यहाँ पे थीटा की जगह क्या आता, पाई आता, तो उस केस में mu naught I upon two R आता, सॉरी फोर आर आता। तो ये चीज ध्यान में रखनी है, फुल सर्कल के लिए ये रहेगा और मान लो कोई भी एंगल दे दिया गया हो तो आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना है, राइट।
Next, axial magnetic field produced by current in a circular loop. अब यहाँ पे क्या दिया गया है देखो बेटा, मान लो एक करंट कैरिंग सर्कुलर लूप है कुछ इस तरीके से, है ना। अब यहाँ से करंट जा रहा है कुछ इस तरीके से, उसका रेडियस जो है वो है कैपिटल आर, ओके, और उसकी जो छोटी सी एलिमेंट है वो बेटा डीएल यहाँ पे भी है और डीएल यहाँ पे भी है। यहाँ पे हमको ये देखना है कि उसकी ये जो एक्सिस है, ये एक्सिस, इस एक्सिस पे एक पर्टिकुलर पॉइंट लेंगे, मान लो ये आपने ले लिया P, which is at a distance Z from the center of the current carrying loop. तो सेंटर से लेके यहां तक, ओके, सेंटर से लेके यहां तक जितना डिस्टेंस है वो मैंने ले लिया Z, और मुझे क्या बताना है कि ये जो करंट कैरिंग लूप है उसके वजह से ये Z distance पे कितना magnetic field होगा। तो उसके लिए फॉर्मूला मेरे पास है बेटा, dz is equals to mu naught upon 2 I R square upon Z square plus R square to the power 3 by 2. R क्या है बेटा? Radius of the circular coil. Z क्या है? Distance of that point where I want to know the magnetic field from the center of that circular loop. बाकी I तो करंट थ्रू the loop है और म्यू नॉट और 2 तो आपको पता है दैट इज द कांस्टेंट. अभी बेसिकली इसका डेरिवेशन जो है वो आपको बोर्ड में पूछ सकता है, बट उतना फ्रीक्वेंट नहीं है, फिर भी आप उसको करके रख लो, है ना। Prepare derivation for what your board exam. मैं यहाँ पे कहीं नोट लिख के दे दूं क्या? चलो यहाँ पे आपने ध्यान में रख लेना कि मैं यहाँ पे थोड़ा सा एक स्टार कर देता हूँ। स्टार इसलिए कर देता हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा छुड़ाने में दिक्कत जाता है एग्जाम में, तो इसका एक दो बार प्रैक्टिस करो बेटा, आप इसका डेरिवेशन का प्रैक्टिस करो, डेफिनेटली आपको वो इजी जाएगा, ठीक है। बाद में आता है Ampere's law. अब देखो जैसे हमने Biot-Savart law देखा which is same as the Gauss law, बराबर। अब उसी तरीके से आ, एक मिनट, यहां पे कुछ गड़बड़ कर दी मैंने। ये जो है बेटा कहाँ गया, कहाँ गया? जो Biot-Savart law है it is not same as the Gauss law but it is same as the Coulomb's law. हाँ, ये कूलम्स लॉ जैसा ही है, है ना। मैं यहाँ पे लिख दूं same as Coulomb's law in the electrostatics, okay. वो इसलिए बेटा क्योंकि यहाँ पे छोटे से एलिमेंट की वजह से बताया जाता है। Ampere's law जो है, ओके, ये जो आपका Ampere's law है it is same as the Gauss law. देखो मैं आपको बेसिकली डिफरेंस बताता हूं। दो चार्ज के बीच में हमने जो फोर्स निकालना होता है वो हम कूलम्ब लॉ से निकालते हैं, वहां पे छोटे छोटे पॉइंट चार्ज होते हैं। उसी तरीके से Biot-Savart जो लॉ है वो एक छोटा सा करंट एलिमेंट की वजह से देता है, वो पूरे एक you know current carrying conductor के वजह से नहीं बात करते, छोटे से एलिमेंट की वजह से बात करते हैं। तो इसलिए वो छोटा एलिमेंट और छोटे छोटे चार्ज ये हम थोड़ा सा सेम एनालॉजी में पकड़े तो इधर का किधर का हमारे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का जो आपका कूलम्स लॉ है that is equal to the Biot-Savart law. Okay, और जब मान लो ये जो चार्ज है it is distributed over the surface, अगर ऐसी चीज होती है तो उस केस में we are, we are having analogy of that we are having in the magnetic field is your, uh, Ampere's law. तो वहाँ लिखने के बजाय ये करेक्ट है बेटा क्या कि Ampere's law जो है, Ampere's law मैं यहाँ कहाँ लिख दूँ, uh, यहाँ लिख देता हूँ, it is same as Gauss law in electrostatics, है ना, it is same as what Gauss law in electrostatics. ये बात आप थोड़ी सी ध्यान में लेना, राइट। अब कैसा होता है देखो बेटा, जैसे हम अभी तक क्या किए थे, एक छोटा सा करंट कैरिंग एलिमेंट लिए थे। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मैंने ऐसा कोई भी एक आर्बिट्रेरी शेप्ड वैसा वायर ले लिया, है ना, तो उसका एक पर्टिकुलर पार्ट जो है इसको हम क्या कंसिडर करेंगे, that is DL, है ना। ये क्या हो जाएगा तुम्हारा DL, that is, uh, you know small part of that the current carrying conductor. और अगर मान लो यहाँ से करंट की डायरेक्शन कुछ इस दिशा में है, सो दिस इज व्हाट, ये जो वेक्टर मिलता है वो मिलता है आपको आईडीएल का मिलता है vector. I hope this is clear, right. तो Biot-Savart law में हम छोटे से एलिमेंट की बात करते हैं, वेयर एज हम Ampere's law में किसकी बात करते हैं, पूरे के पूरे कंडक्टर्स की बात करते हैं। तो बेसिकली Ampere's law में क्या होता है बेटा कि हम जो है वो ऐसे एक दो तीन ऐसे जितने चाहे उतने करंट कैरिंग एलिमेंट्स ले सकते हैं, और उन करंट कैरिंग एलिमेंट्स के वजह से उनके आजू बाजू कितना magnetic field क्रिएट होगा उसका जो फॉर्मूला है हमको Ampere's law बताते हैं, बराबर। तो बेसिकली अगर मान लो मेरे पास ऐसे दो तीन कंडक्टर है, मैं अभी कैसे आपको यहाँ पे बताने की कोशिश करता हूँ कि जैसे मैंने ये अभी पेन ली है अपने हाथों में, ठीक है, ये पेन ले लिया मैंने हाथों में, तो ये देखो ये दिख रहा है आपको दो तीन ऐसे कंडक्टर, इनको इमेजिन करो और इमेजिन करो कि यहाँ से क्या जा रहा है बेटा, करंट जा रहा है। तो कोई करंट ऊपर जा सकता है तो कोई नीचे जा सकता है, आप अकॉर्डिंगली उसकी वैल्यू ले सकते हो। ऊपर जा रहा है पॉजिटिव तो नीचे आ रहा है निगेटिव, वाइस वर्सा भी कर सकते हो आप, बस थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि रिजल्ट्स हमको कैसे मिलेंगे, राइट। तो बेसिकली जो हमारा, अ, Ampere's law होता है बेटा, Ampere's law कैसे होता है कि अगर मान लो मैंने इतने सारे कंडक्टर्स ले लिए तो उसके आजू-बाजू कितनी magnetic field क्रिएट होगी ये हमको बताना है, राइट। तो क्या फॉर्मूला है, that integration of B vector dot D S vector, ये दिख रहा है आपको, integration of B S vector dot D S vector is equal to mu naught I अब म्यू नॉट आई, ये जो आई चीज है बेटा, ये आई चीज क्या है, that is the summation of current. यहाँ पे देखो I one plus I two minus I three. अगर मान लो ये ऐसा करंट है, अंदर जाने वाला मैं पॉजिटिव ले रहा हूं तो बाहर आने वाला मैं निगेटिव लूंगा, लाइक इस तरीके से, right. It is applicable to get magnetic field due to number of currents carrying conductor. So that is what you have here. Lastly, the magnetic field of solenoid and toroid. इसी का यूज करके हम सोलेनॉइड हो चाहे टोरॉइड हो, उनके थ्रू कितना magnetic field होता है ये हम जानेंगे। अब ये जो है बेटा ये आपका सोलेनॉइड है, तो सोलेनॉइड की बेसिकली जो डायग्राम है वो कैसी बनती है, कुछ इस तरीके से बनती है, है ना। This is your suppose solenoid, ठीक है, ये आपका सोलेनॉइड हो जाता है। आपको जो सोलेनॉइड है वो कुछ इस तरीके से दिखता है। अब सोलेनॉइड के थ्रू हमने करंट भेज दिया, भेज दिया तो उसके ये एक्सिस पे जो क्या है बेटा आपकी magnetic field बन जाती है। ये देखो उसकी फील्ड लाइंस भी दिखा रहे हैं आपको। और ये जो है एक्चुअली कुछ इस तरीके से है, यानी ये दिस इज योर सोलेनॉइड, है ना, समझ में आ रहा है, कुछ इस तरीके से। तो ये जो मैंने बनाया ये थोड़ा सा उन्होंने बड़ा बना के दिया है। यहाँ पे कहीं से, अ, करंट बाहर आएगा तो कहीं से करंट अंदर जाएगा, उस हिसाब से यहाँ पे आपको दिया है। तो बीच में कितना magnetic field होगा, इसका फॉर्मूला जो है that is equal to mu naught N I. This is mu naught N I. Mu naught you know it very well. I is the current through, uh, you know the solenoid and N is what number of turns per unit length. हाँ, ये बात ध्यान में रखना, बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं और गलत गलती कर बैठते। N is equal to what number of turns per unit length, per unit length, right. Toroid का भी सेम फॉर्मूला आएगा, म्यू नॉट आई पकड़ लो, ये n upon two pi r यानी ये स्मॉल एन ही बन जाता है। अब यहाँ पे देखो, ये जो यहाँ पे जो एन है वहां पे, यहाँ पे कैसा हुआ, capital N by L, where L is what the length of the solenoid. लेकिन टोरॉइड की जो लेंथ है वो हम ऐसी एक सर्कुलर यू नो लूप के सेंस में लेते हैं, that is two pi r, और इसी के वजह से B is equal to mu naught N I upon two pi r. हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, कैसे लिख सकते हैं, that is equal to mu naught N into I. तो अब ये एन क्या बन जाएगा, capital N upon two pi r बन जाएगा। दैट्स ऑल फॉर टुडे, है ना। तो बेसिकली हमने ये चैप्टर में देखा बेटा क्या, कि जब कभी भी एक करंट कैरिंग कंडक्टर को magnetic field में रखा जाता है तो उसके ऊपर फोर्स एक्ट होता है F is equal to I L cross B.
राइट। फिर हमने टॉर्क का फॉर्मूला देखा, टॉर्क इज इक्वल टू क्या होता है, N I A B sine theta. फिर हमने गैल्वेनोमीटर की सेंसिटिविटी देखी, Biot-Savart law देखा। Biot-Savart law is equivalent to the Coulomb's law in the what, electrostatics. उसका यूज करके हमने एक स्ट्रेट कंडक्टर के, you know, straight conductor से आर डिस्टेंस पे कितना magnetic field होता है वो निकाला। एक कर्व्ड यू नो लूप है तो उसके सेंटर पे कितना होता है, सर्कुलर लूप रहेगी तो उसके सेंटर में कितना होता है magnetic field, ये सारी चीजें निकाली। उसी के साथ साथ बेटा हमने, अ, you know Ampere's law देखा। Ampere's law is equivalent to the Gauss law in the electrostatics, and with the help of Ampere's law we, we, we able to calculate, uh, you know the magnetic field of the solenoid and the toroid. दोनों का म्यू नॉट एन आई आता है। तो बेसिकली कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेस, uh, यहाँ पे हमने देखे, ठीक है। होमवर्क के लिए अगर मैं बात करूं तो बोर्ड में ना बेटा वो, अ, force between the two parallel conductors करके रखना। Force between two parallel conductors मैं यहां पे बता दूं, force per unit length, force per unit length between two parallel conductors, ठीक है। Force per unit length between two parallel conductors, इसको प्रिपेयर करके रखो। बाकी सेकंड और क्या दूं इसमें आपको, Biot-Savart law और Ampere's law पूछ सकते हैं, तो उसके थोड़े से डेफिनेशंस और उसके जो फॉर्मूलेज है वो करके रखो। साथ ही साथ यहाँ पे आपको पूछे जाने वाले क्वेश्चंस जो है वो थियरी पोर्शन पे तो मुझे लगता कुछ ज़्यादा यहाँ पे होगा, ठीक है, ये ही सही रहेगा। और सीईटी के लिए अगर मैं बात करूँ तो ये तो फॉर्मूला रहेगा ही रहेगा एफ बाई एल वाला, उसी के साथ साथ सोलेनॉइड और टोरॉइड के करके रखना, ठीक है, solenoid and toroid for CET, है ना। I think that's all. देखो बेटा, जो चैप्टर्स यहाँ पे लिए जा रहे हैं समरी सीरीज में, that is mean to revise you what you have you know gone through in your studies. अगर आप बैठे बिठाए 40-50 मिनट में अगर मान लो एक चैप्टर की अच्छी खासी रिवीजन कर ले रहे हो, तो समझ लो अगर हमारे Physics के 16 चैप्टर है तो 2 दिन में आप तो पूरा रिवीजन करके निकल जाओगे पूरा का पूरा, कुछ बचेगा नहीं वहां पे, है ना। दो दो दिन में अगर आपने एक एक सब्जेक्ट खत्म कर दिया तो क्या ही बात है बेटा, वो तो 2 दिन तो आपको एग्जाम के पहले भी मिल जाते हैं, है ना। तो बेसिकली उसी अप्रोच से आपको ये सीरीज प्रोवाइड कर दी गई है, राइट। इसके जो भी क्वेश्चंस रहेंगे या फिर, अ, जो भी इससे रिलेटेड जो भी नोट्स रहेंगे, कुछ भी रहेंगे, वो आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे कुछ दिनों के बाद, ठीक है। लेकिन आप इतना ध्यान में रखना है बेटा क्या कि आपको जितना यहाँ पे दिया गया है वो आप सही से करो, उसको छोड़ना नहीं है, उतने टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, right. So I think that's all, that's all for today. Thank you so much बेटा, keep studying, you know hard study करने की अभी ज़रूरत है, कुछ दिनों की बात है बेटा, result will be yours. Bye bye.